हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे यदि कोई व्यक्ति तलाक लेना चाहता है, उसे तलाक लेना है और उसने तलाक लेने के लिए कोर्ट में केस फाइल किया है तो उसे किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन-कौन सी गलतियाँ नहीं करना चाहिए। देखिए, हालांकि जो भी आपका केस फाइल करेगा वो अधिवक्ता होगा, लेकिन वहाँ आपको भी एक बार देखनी है कि जो भी हमने केस फाइल किया उसमें ये तीन गलतियाँ नहीं होनी चाहिए, उसमें क्या-क्या ध्यान देने वाली बातें हैं। क्योंकि अगर आपने तलाक का केस फाइल करते वक्त यदि आपने वहाँ लापरवाही या वहाँ पर छोटी सी भी गलती कर दी तो आपका सारा पैसा खर्च होगा और आपको डाइवोर्स तलाक भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, तलाक से जुड़े और भी वीडियो देखने के लिए आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके तलाक से जुड़े और भी महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं और भी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, अगर आपने तलाक लेने के लिए कोर्ट में केस फाइल किया है तो ज़रूरी नहीं होगा कि आपको न्यायालय तलाक दे दे, तलाक मंजूर आपकी कर दे, ऐसा ज़रूरी नहीं। वो आपका जो भी आपने केस फाइल किया है उसे खारिज भी कर सकता है। अब बात करेंगे कि आप ऐसा किस प्रकार केस रखें कि आपका तलाक का केस खारिज ना हो और आपको 100% तलाक मिल जाए। तो उसमें जो भी हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 13 के अनुसार वहाँ पर आधार दिए गए हैं। देखिए, आधार वहाँ पर तेरह बी में कई दिए गए हैं, लेकिन अच्छा होगा कि आपको कोई ठोस आधार मिले, कोई मजबूत आधार मिले और आप उसको उस आधार के साक्ष्य भी दे पाएँ। अब दोस्तों, बात करेंगे कि आपको क्या आधार वहाँ पे उचित होंगे कि आप वो आधार दें तो आपको 100% तलाक मिलने के, तलाक मिल जाने के 100% चांस रहते हैं। कौन-कौन से आधार हैं वो? वैसे तो धारा 13 में कई आधार दिए गए हैं, जैसे क्रूरता है, जारकर्म है, पागलपन, जैसे मान लीजिए पति पागल हो गया है, नपुंसक हो गया है, या मान लीजिए उसने दूसरा विवाह कर लिया है, ये कई आधार हैं। लेकिन यहाँ पर दो आधार वो जो हैं वो सबसे मोस्टफुल हैं, एक तो क्रूरता, दूसरा जारकर्म। अक्सर ये दो ही आधार होते हैं, या तो पत्नी पत्नी में बनती नहीं है तो क्रूरता, क्रूरता का तथ्य वहाँ पे क्रूरता का कारण रखा जाता है, या जारकर्म का कारण रखा जाता है। अब आपने क्रूरता और जारकर्म का कारण तो रख दिया, लेकिन अभी भी यहाँ पे आपको तलाक जरूरी नहीं है। अब यहाँ पे आपको साक्ष्य और किस प्रकार आपको क्रूरता और जारकर्म के कारण रखने हैं उसके बारे में बात करेंगे।
दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे क्रूरता के आधार के बारे में। यदि आपने क्रूरता का आधार रख दिया है तो आप उसे कैसे साक्ष्य के तौर पर पेश करें और क्या आधार रखें। देखिए, क्रूरता जो होती है वो दो तरीके से हो सकती है, एक तो मानसिक तरीके से क्रूरता और दूसरा शारीरिक तरीके से क्रूरता। अगर मान लीजिए कोई पति या पत्नी धमकी देता है कि मैं मर जाऊंगा, बच्चों को मार दूंगा, या तू आत्महत्या कर ले, ऐसी सारी बातें जो मानसिक रूप से किसी को आघात पहुंचाती हैं, मानसिक रूप से परेशान करती हैं, ये सभी बातें क्रूरता में आती हैं।
लेकिन आपको प्रूफ करना होगा साक्ष्य के तौर पे। मान लीजिए कोई कॉल रिकॉर्डिंग हो, मान लीजिए आपका पति कॉल करके आपको गाली देता है, धमकी देता है, लगातार महीने, दो महीने, साल से दे रहा है, तो ऐसा साक्ष्य मान्य होगा। अब बात करेंगे दोस्तों शारीरिक क्रूरता। तो शारीरिक क्रूरता में जैसे मान लीजिए गर्भपात करा देना या मारना पीटना, तो ऐसी स्थिति हो गई, वो शारीरिक क्रूरता हो गई। तो शारीरिक क्रूरता का अगर आप साक्ष्य देना चाहते हैं तो शारीरिक क्रूरता का साक्ष्य ऐसा हो सकता है जैसे मान लीजिए पति पत्नी ने मारपीट की तो आपने पुलिस एफआईआर एनसीआर किए हो, या मान लीजिए मोहल्ले पड़ोसी या घर वाले बचाने आए हों तो वो भी साक्ष्य के रूप में गवाही दे सकते हैं। और सबसे अच्छा साक्ष्य होगा कि जैसे मान लीजिए मारपीट की तो वहाँ पर आपने किसी अस्पताल से, जो भी सरकारी अस्पताल है वहाँ से आपने मेडिकल कराया हो तो मेडिकल सर्टिफिकेट रखा हो कि भाई हमें इतनी चोटें आई थी। तो ये सारे साक्ष्य अगर आपके पास हैं तो आप तलाक सौ परसेंट ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर मान लीजिए आपके पति या पत्नी ने एक दो बार गाली दे दी या एक दो बार मारपीट कर दी तो सोच रहे हो आपके आप में तलाक मिल जाए इस आधार पर, तो तलाक बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, क्योंकि न्यायालय किसी भी व्यक्ति का घर तोड़ना नहीं चाहता। न्यायालय का काम होता है कि भाई जहाँ तक हो सके तहाँ तक इन व्यक्तियों का घर बने, जहाँ तक हो तहाँ तक इनमें तलाक ना हो, ऐसी कोशिश करता है। अगर मान लीजिए आप जायज और जिस प्रकार मैंने बताया उस प्रकार साक्ष्य अगर पेश करते हैं तो आपकी सौ परसेंट तलाक हो सकेगी। दोस्तों अब बात करेंगे जारक्रम। देखिए जारक्रम एक ऐसा आधार है जो कि तलाक लेने के लिए सबसे ज़्यादा जारक्रम का आधार बनाया जाता है। तो दोस्तों अब बात करेंगे भाई जारक्रम का आपने आधार कब बनाए, कैसे बनाए और क्या-क्या साक्ष्य आप कैसे प्रूव कर पाएंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर पति या पत्नी किसी से फ़ोन पर बात, एसएमएस या फेसबुक या व्हाट्सएप से बात करते हैं तो ऐसी कंडीशन में, या मान लीजिए फ्रेंड है तो ऐसी कंडीशन में जारक्रम का आधार नहीं बनाया जाएगा। छोटी सी बात का बात को जारक्रम का आधार मानकर तलाक नहीं दे दी जाएगी। अब बात करेंगे भाई जारक्रम वास्तव में भी अगर कोई पति या पत्नी अवैध संबंध बनाते हैं तो आप कैसे प्रूव कर पाएंगे। तो देखिए वहाँ पर देखिए ज़रूरी नहीं होता है कि आप उनके जो भी शारीरिक संबंध बना रहे हैं या आपको पता है कि ये अवैध संबंध में रहते हैं तो आपको वीडियो क्लिप वहाँ पे न्यायालय पहुँचानी होगी, ऐसा कुछ नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आप वीडियो क्लिप ही वहाँ पर दें। अगर मान लीजिए आपके पास कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग है तो ऑडियो रिकॉर्डिंग एक माह की है, या मान लीजिए चार ऑडियो क्लिपें हैं आपके पास, दस हैं या पंद्रह हैं, अधिक ऑडियो क्लिपें होनी चाहिए। तो उन बातों से ही यह पता लग जाता है कि ये पत्नी या जो भी व्यक्ति हैं इनके किस हद तक संबंध हैं, क्या ये शारीरिक संबंध बनाते होंगे या नहीं, तो ये वो बातों से ही पता लग जाएगा। दूसरा, अगर कोई फ़ोटो रिकॉर्ड है, कोई ऑडियो रिकॉर्ड है, कोई एसएमएस है या व्हाट्सएप चैट है, तो व्हाट्सएप चैट मैंने कहा कि नहीं होगी, लेकिन व्हाट्सएप चैट भी कई तरह की से होती है कि उसमें किस तरह की बातें होती हैं ये भी उसमें मायने रखता है। ऐसा नहीं कि हाय हेलो और जे अदर बातें भी और परिस्थितियां भी साक्ष्य के रूप में मानी जाती हैं। जैसे तो मान लीजिए कोई जो भी व्यक्ति है, पति या पत्नी, वो एक ही दिन किसी कहीं जगह पर गए और वहाँ पर मिले, तो परिस्थितियाँ भी बताती हैं कि भाई इस दिन यहाँ से ये गए थे, वो भी वहाँ से गए थे, उस उस होटल में रुके या उस कमरे में बंद रुके या बंद पाए गए। तो ऐसी कंडीशन, ऐसी परिस्थितियाँ भी जारकर्म के रूप में साक्ष्य होती हैं। तो आप ऐसे जो भी साक्ष्य हैं वो रख सकते हैं। या मान लीजिए कोई गवाह के रूप में कोई गवाह हो, तीसरा व्यक्ति थर्ड पार्टी कोई गवाही दे कि भाई हाँ ये अवैध संबंध में रहते हैं, ये यहाँ आते जाते हैं, ये व्यक्ति यहाँ पे रोज़ आता जाता है, तो इससे पता लगाया जाता है कि भाई यहाँ पर अवैध संबंध तो अवैध संबंधों का पता लगता है, क्योंकि परिस्थितियाँ बोलती हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके जरूर पूछें। और इसी प्रकार के इसी टॉपिक से जुड़े और भी वीडियो देखने के लिए आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कई वीडियो की लिंक दी गई है, आप वहां से और भी महत्वपूर्ण वीडियो देख सकते हैं।